हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू स्विंग ट्रेड आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक स्मॉल कैप स्टॉक के बारे में हर एक स्टॉक में आपको पोजीशन बनाना नहीं है मैं वीडियो बना रहा हूं यह सा जरूरी नहीं कि हर एक के स्टॉक में आपको पोजीशन बनाना चाहते हैं या मिडिक्षय देख रखैर में उसी चाह्न के बारे में बारता हूं वहां सब्सक्राइब करना चाहूंगा अगर आपको स्मॉल कैप में पोजिशन बनाना है तो आप आखिर तक यह वीडियो देख लीजिए जरूर यह जरूरी नहीं कि आपको इस बीडियो इस स्टॉक में पोजिशन बनाना है क्यूंगी काफी सरा फ्रेंस का यही सवाल आएगा क्य फ्रेंट्स में इसलिए थम्नेल पर लिख दिया हूं कि यह रिस्की स्टॉक है ठीक है थोड़ा सा रिस्क जरूर यह लेकिने रिस्क रिवर्ड रेशियो क्या है लास्ट तक जरूर देखे मैं आपको जरूर सारे चीज एक्स्प्लेंड करूंगा इसमें क्या क्या ना जरा रहा है पॉजिटीव फेक्टर क्या है किसी को मैंने पॉजिटिव में लेकि मैं आपको प्रेजन करना चाहा हूं ठीक है आप चीज को बराबर समझ समझ लिजिए अगर आपको ठीक लगता है तो यह फिर पॉजिशन बनाई है इसको स्कीफ कर दीजे ठीक है कोई जरूरी नहीं कि हरेक स्टाइक में आपको पॉजीशन बनाना है इसका अगर हम देखते हैं ऑल टाइम हाई अगर देखते हैं चल रहा है 142 के पास में चल रहा है यहां पर एक बहुत बढ़ा सा क्रेक्शन हो चुका है अगर इस हिसाब से हम अगर इस टॉक का अगर देखते हैं यहां फाइनन्स शेक्टर का कम्पनी है माइक्रो फाइनन्स कंपनी है जो कि अबस इसका बुक वैलु हम देखेंगे 207 का book value current price चल रहा है 147 के पास में ठीक है मतलब book value से बिलकुल discount price पर अभी current market price चल रहा है तो इसी साब से अगर stock का हम एक बार profit loss देख लें तो इसी साब से आप अगर profit देखेंगे तो आप यहां से देखने कि आगे की बिलकुल जरूरत भी नहीं है क्योंकि loss making company है अगर हम देखते हैं इस finance sector में इसमें loss है अभी losses है क्योंकि यहां पर NPA वगेरा आ रहा है तो इसके बजल से यह सारा factor चल रहा है अभी अगर हम देखते हैं collection भी नहीं हो पा रहा है अगर हम देखते हैं यहां पर December का sales देख लेते हैं सेल्स में कोई problem नहीं है अभी जहां पर 2018 में 495 करोड का sales था अभी अगर देखते हैं 736 करोड का sales हो चुका है के बाद में अभी September का अगर quarter देखते हैं तो इसी साब से 57 करोड का यहां पर नेगेटिव प्रॉफिट पोस्ट किया है तो इसी साब से अगर हम देखेंगे लास्ट चार क्वाटर का अगर प्रॉफिट भी देखते हैं यहां पर 478 करोड का यहां पर नेट प्रॉफिट में तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे यह स्टॉक में हम क्यों बोल रहें क्या पॉजिटिविटी है जो कि आपको बिल्कुल स्टॉक को स्किप नहीं करना चाहिए कितना इन्वेस्टमेंट करना आखिर तक देखें में जरूर बताऊंगा सारे एक शेक्टर में आपको जरूर बताने की कोशिश करूँगा अगर देखते हैं यहां पर अगर लास्ट चार का हम देखते हैं यहां पर तूथाज़न नाइन अट उन्टी फाइव करोड का यहां पर से लगए तो इसी हिसाब से हम अगर प्रॉफिट की बात करते हैं प्रॉफिट अभी नेगेटिव में चल रहा है ठीक है जो एन्पी वगए अगर यहां पर यहा अगर यहां पर हम देखते हैं रिजर्व की बात करते हैं रिजर्व में यहां पर देखते हैं तो चूवीस सो करोड का रिजर्व है तो रिजर्व में अगर यहां पर तीन सो करोड का अगर हम देखेंगे तो घ्राव अब हो यहां पर दिख रहा है तो इसी साफ़ साबढ़ हम देखते हैं यहां पर में है निए परसेंट वह उसके बाद में हैं स्टेक उड़ीट परसेंट कुछ उनको नजर आ रहे ना तभी तो यहां पे अपना स्टेक बढ़ाते जा रहे हैं तो इसी हिसाब से हमें भी यहां पे थोड़ा सा अपना नजर रखना ही चाहिए मेरे हिसाब से आज का दिन का डिलीवरी एक बार चेक करते हैं आज का दिन में 26% का डेलिवरी उठाया गया जो की बारा प्रेटन्स अगर हम चाट पैटन में जाके एक बार चेक कर लेते हैं । ऐसे बिलकुल स्टाउक का पास में आठाए है तो इसी साब से जितना बेरीशी होना था स्टॉक बिल्कुल निचे आ चुका है तो अगर हम करेक्शन की बात करते हैं स्टॉक कितना पर्सेंटेज करेक्शन हुआ है यहां पर दिखिए 2017 में आल टाइम हाई था उसके बाद में स्टॉक का जो करेक्शन हुआ है 75 परसेंटेज का करेक्शन पर मिल रहा है फ्रेंस ठीक है आप जरूर बोलेंगे कि इसा स्टॉक में पोजिशन बना के कौन सा हमें ज्यादा फाइदा मिलेगा इसा स्टॉक में मैं आपको नहीं बोल आइब आधा बैट में लेंगे तहरे प्रसेंट अब द्रस का ज़रोडा है क्योंकि और बड़ी में बोलेंट नहीं है अगर नहीं पर आय systines का प्रोब्लेम क्शल रहा हिं लोर्ण रिकामरी नहीं हो पा रहा है यांशी प्रोब्लेम है लेकिन फिर भी अगर थोड़ा सा हम रिस्क लेके पॉर्टफोलियो का वान टू परसेंट अगर इंवेस्टमेंट करके चलते हैं आप देखिए कौन सा लेबल तक आप जा सकते हैं अगर यह स्टॉक में आप दो साल के लिए अगर के लिए ले के लिए आपको कितना आप स्गम वी कि लेगा देख ली जेख लीजिए siitä जरुर यप को Еще अगर तक कितना परीमिलैस के जलेगे मिल सकता है दो साल को अगर पंधार करके चलते हैं तो आपका पंद्रहजार रुपे जरूर वन सकता है से कितना बड़ा सा रीबल कर सकता है दो साल में लेकिन फिर भी अगर आपको सट टर्म गेन लेना है इस टॉक में से अगर आप पोजिशन बनाना चाहते हैं मैं आपको यह वीकली चार्ट दिखाए फ्रेंस यह जो चार्ट पेटन में यहां पर लगाया यहां पर दिखिया वीकली चार्ट लगा हुआ है अभी हम एक दिन का चार्ट बैटन लगा लेते हैं तो इसी साब से स्टॉक में जब देखते हैं यहां पर मुविंग आवरेज के निचे ही चल रहा है ठीक है अगर फ्रेंस आपको देखना है कि मुविंग आवरेज के सेट करते हैं यहां पर आई बटन में उसका वीडियो लगा हुआ है तो अगर यहां तक जरूट में पूलड बना हुआ है इसाब से अगर यहां तक आगर इस टॉक में आप पोजिशन बना के चलते हैं केुआ कितना न सकता है कब ₤ कि पर्सेंटेस्स का गिय न यह हो सकता हुआ मनसों मिल जए हो सकता है तू मनस में मिल जाए शॉचय थ्री मौंश में मिल जये लेकिन यह पका त्री मंज से पहले-फेले अबको यहां यह则 यहां पिए यहां पर आपको देखेंगे यहां तक स्टॉक आया है सिआ यहां पर बाद में कितना दिन लगा है थाओ फिर फट्रॉल करेंगे फिर आप गालेया दो यहां नहीं चाहता हूं ठीक है आपका अगर पोर्टफोलियो में नेगेटिव में इंपक्त पड़ता है आपको अगर कुछ भी तकलिफ होता है उससे ज्यादा तकलिफ मुझे होता है क्योंकि आपने यहां पर टाइम इन्वेस्ट करके वीडियो देखके अच्छा सा पोजीशन बनाए फिर भी आपने स्ट जरूर देखने को मिल सकता है यहां पर दो तिन बार स्टॉक में रिजिस्टन स्पेस किया है अगर हम इस लेबल की बात करते हैं यहां पर देख लीजिए ठीक है मैं क्यूं बोल रहा हूं इस लेबल तक हम जा सकते हैं अगर आप एक साल भी टाइम देंगे मुझे लगता है यह टार्गेट आपको जरूर आचीब हो सकता है ठीक है 1296 का जो टार्गेट है यहां पर दिखिए एक बार यहां पर स्टॉक ने रिजिस्टन स्पेस कि किया तो यहां पर भी इसी साब से फेस किया तो इसी साब से अगर इस टॉक में आप पोजिशन बना के चलेंगे तो 296 नोट करके चलिए अगर 296 तक अगर लेके चलते हैं अभी का करेंड मार्केट प्राइस से अगर भाई करके चलेंगे और इस चल रहा है 142 142 से लेकर वहां तक चलते हैं आपको 110 परसेंटेज का गेन मिल सकता है एक सो ग्यारा परसेंटेज का प्राफिट यहां पर जरूर मिल जाएगा एक साल के लिए आपको होल्ड करना है लेकिन छोटा सा इंवेस्टमेंट कीजिए कोई बड़ा इंवेस् हैं और हमें किसी को दोस्ते कि कुछ को यह करके बलेम करके कोई फाइदा नहीं है क्योंकि यह हर किसी के साथ हो सकता है जितना बड़ा इनवेस्टर हो कोई भी हो आपको हम इसलिए इंट्रै नहीं करते हैं इसलिए मार्केट में डिलिवरी लेकर बैटते हैं पाराम से अग पर में हमेशा बात करता हूं लेकिन HDFCC में किसी को नहीं पता है इतना दिन से चल रहा है लेकिन कंपनी कोई बुरा नहीं है ठीक है बहुत बढ़ी है फंडामेंटली स्ट्रॉंग कंपनी है लेकिन टाइम कभी-कभी एसा पर चलता है वह बैटना ही है लेकिन बागेगा उस टाइम पर आपको पोजीशन बनाने देगा यह नहीं तो भागते जाएगा दो तीन उना रिटन देगा के साथ में इंतिजार किजिए आपको स्टॉक मर्केट से जरूर मिल जाएगा और आप हमेशा जब करेक्शन होता है वान टू पर्सेंट करेक्शन पर आप बिल्कुल घब रही है मत आप स्टॉक मर्केट में बने रहेंगे तो यह आप ले सकते हैं ठीक है हम कोई भी चाहिए जाएगा हमने कोई भी स्टॉक लिए ना मिनिमाम थाटी पर्सेंट से निच्चे हमने कोई भी स्टॉक बाइ किया लेकि तो इसलिए एक साल मिनिमूम करना ही पड़ेगा अभी थ्री मॉंस में मिल जाता है तो हमारा लगफ प्र काम करता है ठीक है कि उसी तरवाले हमारा साथ में होता जो भगवान अपने साथ में होता है तो उस टाइम पर अपना तरगेट आचिव हो जाता है जरूरी नहीं है कि हमेसा होगा ठीक है लेकिन हम अराम से अपना कैपिटल जो है करके रखेंगे पॉर्टफोलियों में अच्छा सा स्टॉक में बने रहेंगे तो आपने को टर्गेट आजीव होई जाएगा कोई भी स्टॉक आपका लॉस में कोई टेंशन लने की जरूरत नहीं है अपना पॉर दौलत में मैंने पोजिशन बनाया मुझे लगता है दौलत ये वन टू मन्स में इसका टार्गेट आचीव हो सकता है ठीक है अभी तक वीडियो में बने रहने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद अगर वीडियो पसंद आए बढ़ईयों को जरूर लाइक कीजि क्योंकि कुछ फैक्टर तो पजिटिव है जो चीज़ आपको मैंने बताया तो उसी साब से आप इसको कंसिडर कर सकते हैं छोटा सा इंबेस्टमेंट कीजिए कोई बड़ा इंबेस्टमेंट मत कीजिए अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को जरूर लाइक कीजिए फ्र उर वाचिंट एस वीडियो में ते ने ने एक्स वीडियो